अस्सलाम एस एल स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज आपका Urdu का सेवेंथ लेक्चर है। आप अपनी Gohar Urdu की राइटिंग बुक निकालें और उसका पेज नंबर नाइन ओपन करें। जी मदर्स, आपने बच्चे को पेज नंबर नाइन ओपन करके दे दिया। सबसे पहले आप ऊपर यहाँ पर आज की डेट मेंशन करें। आज की डेट है नाइन सिक्स। जी बच्चों, ये अब आपको ये हर्फ नजर आ रहा है ना, हम इसकी रीडिंग भी कर चुके हैं। ये है पे। ये क्या है? पे। पे के नीचे तीन नुक्ते, ये तीन है ना, एक दो तीन, इसके नीचे है ना, तो हम बोलेंगे पे के नीचे तीन नुक्ते। आज हमने राइटिंग करनी है हर्फ पे पर। पे से पत्ता, पे से पेंसिल, ये जो हम जिसे राइटिंग करते हैं पेंसिल। आप भी पढ़ो, पे से पत्ता, पे से पेंसिल। अब बच्चों हम ये देखते हैं कि हमने पेपर राइटिंग किस तरीके से करनी है। ये ऊपर एरो के निशान से भी आपको सिखाया गया है। ये आपने थोड़ा सा तिरछा इसको लेके आना है, थोड़ा सा फिर ये स्ट्रेट, फिर थोड़ा सा ऐसे ऊपर, ये क्या बन जाएगा। फिर इधर नीचे नुक्ते हम डालेंगे, ये इस तरह से छोटे छोटे तीन नुक्ते डालेंगे तो ये बन जाएगा हर्फ पे। अब हम देखते हैं कि डॉट्स पर राइटिंग किस तरह से करनी है। Urdu की राइटिंग हमेशा राइट साइड से स्टार्ट करते हैं। अब तो आपको पता चल गया होगा ना जूनियर्स की Urdu की राइटिंग राइट साइड से स्टार्ट करते हैं। और दूसरा, इस तरह से उल्टी राइटिंग नहीं आपने स्टार्ट करनी, इस साइड से उधर लेके जाना है, राइट साइड से ही आपने राइटिंग करना स्टार्ट करना है। और नुक्तों पर आपने राइटिंग जरूर करनी है। नुक्तों पर आप राइटिंग करोगे तो वो तब बनेगा पे। चले अब मैं बताती हूँ राइटिंग कैसे करनी है। पेंसिल को ऐसे आपने थ्री फिंगर्स के साथ पकड़ा, फर्स्ट डॉट पे रखा और ये पेंसिल को दबा के रखा और राइटिंग करना स्टार्ट की। जहां डाट्स जा रहे हैं ऐसे ही आपने पेंसिल को चलाते जाना है, सीधा, फिर थोड़ा सा ऊपर, फिर हम नुक्तों पर राइटिंग करते हैं। थोड़ा सा इन नुक्तों को बस डार्क कर देना होता है, बहुत बड़े बड़े सर्कल्स नहीं बनाने होते। ये देखिए बस नजर आना वो शुरू हो जाए। तो ये क्या बन गया? पे। क्या है ये? पे। साथ साथ आपने राइट भी करना है, साथ साथ आपने रीड भी करना है, ताकि आपको पता चले कि आप किस हर्फ पर राइटिंग कर रहे हो। ये पेंसिल को फर्स्ट डॉट पे रखा, थोड़ा सा तिरछा, फिर ये थोड़ा सा सीधा डॉट्स के ऊपर दबा के, फिर थोड़ा ऊपर, फिर ये नुक्तों पर राइटिंग की, थोड़े से डार्क कर दिए ये नुक्ते। ये देखे ये क्या बन गया? पे। नुक्तों पर राइटिंग जरूर करनी है बच्चों। ये पेंसिल को फर्स्ट डॉट पे रखा, थोड़ा सा तिरछा, फिर ये सीधा डॉट्स जहाँ जा रहे हैं वहाँ ये थोड़ा सा ऊपर पेंसिल को उठा लिया। अब नुक्तों पर राइटिंग की। ये देखिए नुक्ते बनाए, बहुत बड़े बड़े नहीं बनाने, इनको थोड़ा सा डार्क कर देना है। ये क्या बन गया? पे। फिर से देखिए फर्स्ट डॉट पे रखा, थोड़ा सा तिरछा, फिर थोड़ा सा सीधा, फिर ये थोड़ा ऊपर, फिर नुक्तों पर राइटिंग की। ये क्या बन गया? पे। समझ में आ गई बच्चों पे पर राइटिंग? वेरी गुड। अब आपने इसी तरीके से अपनी मम्मा के पास बैठकर ये राइटिंग कर दी है। और फिर ये अब और आपने राइटिंग इस फर्स्ट जो है ना ये हर्फ पे यहाँ से लेकर यहाँ तक टू लाइंस आपने इन टू लाइंस पर राइटिंग कर दी है। फिर वर्क डन करके मुझे इसकी पिक्चर बना के सेंड कर दी है। फिर मैं देखूंगी किस बच्चे को पेपर राइटिंग अच्छे तरीके से समझ आ गई है। और जो अच्छी राइटिंग कर, करता है आपको पता है ना उसको क्या मिलता है? जी, उसको मिलता है स्टार। तो आप अपनी मम्मा के पास बैठकर इसको इस वर्क को डन करें और मुझे जल्दी से अपनी इस वर्क की पिक्चर बना के सेंड करें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।